Hello friends, welcome back. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक के ऊपर, साथ ही साथ बात करेंगे उन सभी स्टॉक से रिलेटेड इंपॉर्टेंट न्यूज़ के ऊपर भी और टेक्निकल लेवल्स के ऊपर भी। वीडियो को अगर आप आराम से देखेंगे आपको सभी पॉइंट्स अच्छे से क्लियर हो जाएगा। चलिए एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे GENSOL ENGINEERING SHARE के ऊपर। स्टॉक में आज दो परसेंट का अच्छा तेजी देखने को मिला। प्रीवियस फाइव ट्रेडिंग सेशन की अगर बात करेंगे तो स्टॉक सवा चार परसेंट से ज़्यादा की गिरावट के साथ ट्रेड कर रहा है और लास्ट वन मंथ की अगर बात करेंगे स्टॉक तकरीबन साढ़े बारह परसेंट टूट चुका है। कंपनी के लिए गुड न्यूज़ है। अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, आज ही कंपनी ने एक्सचेंज फाइलिंग में बताया है जो कंपनी के पास जो है GENSOL ENGINEERING के पास जो है सोलर ईपीसी ऑर्डर बुक जो है, यानी कि इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट का जो ऑर्डर बुक है ये आपको 4000 करोड़ का है एज ऑफ थर्टीएथ सितंबर 2024, यानी कि क्वार्टर टू फाइनेंशियल ईयर 25। यहाँ तक 4000 करोड़ का जो है कंपनी के पास ऑर्डर बुक पड़ा हुआ है। अगर डिटेल में आप जानना चाहते हैं तो यहाँ पे जो है आपको कंपनी के वेबसाइट पे मिल जाएगा किस किस कैटेगरी में, कौन कौन से कैटेगरी में कितना ऑर्डर है। Total four thousand nine, four thousand ninety seven crore का ऑर्डर है 1.5 गीगावाट के कैपेसिटी का। चार्ट्स के ऊपर अगर हम लोग बात करेंगे तो चार्ट्स पे स्टॉक जो है ऑलरेडी एक अच्छा करेक्शन इस स्टॉक में देखने को मिल चुका है और स्टॉक एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट जोन को हिट करता हुआ दिख रहा है। स्टॉक के लिए जो एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट जोन है ये है आपको 720 से 750 का। करंटली स्टॉक 803 के लेवल पर ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो आप एक पैटर्न को विजुअलाइज कर सकते हैं। ये पैटर्न है, स्टॉक में एक अच्छा गिरावट हुआ, बाउंस बैक, वापस से यहाँ पे हम लोगों को करेक्शन देखने को मिल रहा है, लेकिन अभी तक जो है आपको प्रीवियस लो डिफेंड है। तो जब तक ये लो डिफेंड है, ये सपोर्ट जोन डिफेंड है, तब तक स्टॉक में मेजर गिरावट देखने को नहीं मिल सकता है। अब बात करते हैं जो हम लोगों को बाइंग अपॉर्चुनिटी कब मिल सकता है। बाइंग अपॉर्चुनिटी आपको इनिशिएट करना चाहिए जब स्टॉक में ये ट्रेंड लाइन जो है आपको ब्रेकआउट होता है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो एक ट्रेंड लाइन है, इस ट्रेंड लाइन का अगर ब्रेकआउट होने लगता है, स्टॉक इस ट्रेंड लाइन के ऊपर सस्टेन करने लगता है, तो फिर इस स्टॉक में जो है हम लोगों को एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है, जहाँ पे कि स्टॉक ऊपर की साइड में 1110 और उसके ऊपर अगर निकलता है तो 1350 की तरफ निकल सकता है।
नेक्स्ट स्टॉक की बात करेंगे, नेक्स्ट स्टॉक है वी मार्क इंडिया, एक एसएमई कंपनी है। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुआ है, कंपनी ने प्रेफरेंशियल शेयर्स इशू किया है। यहाँ पे अगर बात करेंगे प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट हुआ है, टोटल जो है sixteen lakh thirty five thousand shares का प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट किया गया है। लेकिन ये इंटरेस्टिंग इस वजह से है क्योंकि यहाँ पे अगर देखेंगे तो आपको एक बड़ा नाम जो है जुड़ता हुआ दिख रहा है आशीष कचोलिया जी का, जिन्होंने यहाँ पे 2.03% का स्टेक लिया है। Four lakh ninety seven thousand का शेयर जो four lakh ninety seven thousand share जो है उनको अलॉट किया गया है। इसके साथ ही अगर बात करेंगे तो अदर नेम्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे तो आरबीए एंड फाइनेंस इन्वेस्टमेंट उनको भी 2.03% और सिमिलरली four lakh ninety seven thousand shares जो है वो आपको अलॉट किया गया है। एक चीज़ ध्यान रखिए, कभी भी अगर प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट हो रहा है और प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट में अगर कोई बड़ा नाम जुड़ता है तो इसका मतलब है जो उनको यहाँ पे आपको श्योर किया गया है जो आगे में हम लोगों को एक अच्छा आपको रिटर्न बना के दे सकता है। लेकिन साथ ही साथ एक गुड न्यूज़ होने के साथ साथ एक निगेटिव न्यूज़ भी है। अब निगेटिव न्यूज़ क्या है इस बात को समझते हैं। देखिए, प्रेफरेंशियल इशू हमेशा सही नहीं होता है और ज़रूरी नहीं है जो इमीडिएट आपको वहाँ पर रिटर्न मिले। यहाँ पे अगर आप इशू प्राइस को देखेंगे, ये जो इशू प्राइस है ये है आपको two hundred and eighty six rupees forty four पैसे का। ये इशू प्राइस की अगर हम लोग बात करेंगे तो ये इशू प्राइस जो है आपको अभी जो करंट लेवल है, जिस लेवल पे अभी स्टॉक ट्रेड कर रहा है, यानी कि 398 के लेवल पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है, और ये जो इशू प्राइस किया गया है ये किया गया है 286 रुपीज पे, यानी कि यहाँ पे 100 पॉइंट का डिस्काउंट है। In fact more than 100 point, almost जो है 115 पॉइंट का डिस्काउंट है। परसेंटेज के टर्म में अगर हम लोग बात करेंगे तो ऑलमोस्ट जो है आपको twenty eight, twenty eight and half percent का यहाँ पे डिस्काउंट है, जो कि एक बहुत बड़ा डिस्काउंट होता है और इसी वजह से स्टॉक में आपको कोई बहुत ज़बरदस्त तेजी देखने को नहीं मिल रहा है। और एक और रीज़न अगर यहाँ पे आप देखेंगे तो एक हम लोगों को अच्छे तेजी के बाद यहाँ पे एक अच्छे तेजी के बाद स्टॉक जो है आपको कंसोलिडेट करता हुआ दिख रहा है। तो इस स्टॉक को अपने रडार पे जरूर आपको ऐड करना है, लेकिन यहाँ पे आपको और नीचे का लेवल देखने को मिल सकता है। एक बार ये सपोर्ट जोन अगर यहाँ पे ब्रेकडाउन होना स्टार्ट हो जाता है, 375 का लेवल अगर टूटना स्टार्ट हो जाता है तो स्टॉक में आपको 300 का भी लेवल देखने को मिल सकता है। वेट कीजिए, स्टॉक को आप अपने रडार पे रख सकते हैं, लेकिन प्राइस और नीचे आपको मिलना चाहिए क्योंकि इशू प्राइस काफ़ी डिस्काउंट पे हुआ है, तो डेफिनेटली यहाँ पे गिरावट आएगा, एक सेल ऑफ आएगा और उस सेल ऑफ में जो है आप बाई कर सकते हैं। एक और जो यहाँ पे बात करेंगे तो बी मार्क जो है वो आपको एक एसएमई है और एसएमई में आपको लॉट साइज के साथ जाना पड़ता है, तो स्मॉल रिटेलर्स यहाँ पे बाई नहीं कर सकते हैं। आपको मिनिमम थाउजेंड के लॉट में ही बाई करना होगा, यानी कि थाउजेंड क्वांटिटी मिनिमम आपका बाइंग होना चाहिए। थर्ड स्टॉक की अगर हम लोग बात करेंगे तो थर्ड स्टॉक है JINDAL SAW. JINDAL SAW के लिए कल का दिन काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि कल यहाँ पे होने वाला है स्प्लिट, वन इस टू टू के रेशियो में ये स्प्लिट होने वाला है। नाइन्थ ऑफ अक्टूबर जो है ये आपको स्प्लिट डेट है। तो अगर कल JINDAL SAW यहाँ पे आपको वन थर्ड, वन थर्ड पे दिखे तो, सॉरी अगर हाफ रेट पे दिखे, क्योंकि वन इस टू टू का स्प्लिट है, हाफ रेट पे आपको दिखे तो फिर आपको यहाँ पे घबराना नहीं चाहिए। कल आपको सेम शेयर जो है 374 के लेवल पे देखने को मिल सकता है, तो इस चीज़ के लिए आपको तैयार रहना चाहिए। साथ ही साथ जितने भी लोग फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि जब से स्टॉक ने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया है 200 के लेवल पे, स्टॉक में वर्टिकल राइज देखने को मिल रहा है। और मैं आप लोगों के साथ बार-बार शेयर करता हूँ, कभी भी किसी स्टॉक में वर्टिकल राइज सस्टेन नहीं करता है, यहाँ पे करेक्शन आएगा, बेटर है उस करेक्शन का वेट करेंगे। नेक्स्ट स्टॉक की बात करेंगे, नेक्स्ट स्टॉक है मोक्ष। मोक्ष के शेयर में भी आपको कल का सेशन इंपॉर्टेंट होने वाला है। थ्री इस टू वन के रेशियो में बोनस इशू होने जा रहा है, यानी कि जो प्राइस अभी आपको यहाँ पे दिख रहा है 191 का, यहाँ पे जो है आपको 4 से आप इस प्राइस को डिवाइड कर दीजिए, तकरीबन forty five, forty six रुपये, फोर्टी सिक्स, फोर्टी सेवन रुपीज़ के आसपास जो है आपको ये शेयर देखने को मिल सकता है। तो बेटर होगा यहाँ पे वेट करेंगे, क्योंकि एक बार जब यहाँ पे आपको शेयर अनाउंस हो जाएगा, यानी कि कल के सेशन के बाद थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिल सकता है, तो थोड़ा सा वेट करेंगे, उसके बाद ही बाई करेंगे। और लास्ट स्टॉक है RPPINFRA. कंपनी को एक नया ऑर्डर मिला है 319 करोड़ का जो है कंपनी को ये आपको ऑर्डर मिला है इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर से, और लगातार जो है कंपनी का पोर्टफोलियो आपको एक्सपेंड हो रहा है। Total order book as of October 8 यानी कि करंट डेट के ऊपर बात करेंगे 3240.63 करोड़ का कंपनी का जो है यहाँ पे करंट ऑर्डर बुक देखने को मिल रहा है। अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे तो स्टॉक में नीचे के लेवल से एक अच्छा बाइंग भी देखने को मिल रहा है। ऑलरेडी एक बड़ा करेक्शन हो चुका है, तो यहाँ पे अगर आपको एक बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलता है, क्योंकि स्टॉक जो है एक सपोर्ट जोन के पास ट्रेड कर रहा है, तो एक अगर बाइंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे मिलता है तो आप इस स्टॉक में एंट्री भी ले सकते हैं। आई होप आप लोगों को सभी पॉइंट जो है बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो एनालिसिस अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।